Hello everyone, welcome to my channel. और आज मैं आपको एक ऐसी मछली के बारे में बताने वाला हूँ जो मछली आप अपने शुरुआत के समय पे पाल सकते हैं। जो भी एक बिगनर है, जो भी एक हॉबीज़ में नया आता है फ़िश हॉबी में, उन्हें सबसे पहला सवाल ये होता है कि मैं कौन सी मछली पालूं जो कि थोड़ी अच्छी दिखने वाली हो और बड़ी हो और छोटी भी ना हो, क्योंकि काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि टेट्रा फिश पालो, बहुत अच्छी बिगनर फ़िश है। लेकिन मैं आज आपको अपने एक्सपीरियंस से बताऊंगा, जो कि मेरा तीन साल का एक्सपीरियंस है, जो हमने इस मॉन्स्टर को सेटअप किया था। तीन साल हो चुके हैं, प्रॉपर साढ़े तीन साल हो चुके हैं, और राउंड ऑफ तीन साल ले सकते हैं आप, क्योंकि इतनी ज़्यादा बेहतरीन फ़िश है ये, मैं आपको बताने वाला हूँ। देख सकते हैं इसका तीन साल पे ग्रोथ इतना ज़्यादा बड़ा हो चुका है। और आज हम बात करने वाले हैं oscarfish के बारे में। ये देखिए, मैं इसे लाया था सिर्फ और सिर्फ जब हमारी ग्रीन टेर का, ये देखिए ये इतने साइज़ की थी, तब से मैं इसे लेके आया हूँ और तब से आज तक मैं इसे पाल रहा हूँ और मुझे बिल्कुल भी परेशानी नहीं हुई इसे पालते हुए। कभी भी एक बार भी ऐसा नहीं लगा कि मैं ऐसी मछली क्यों पाल लिया जो मैं संभाल नहीं सकता। तो ये बिगनर के लिए इतनी बेहतरीन फ़िश है कि आप लोग ज़रूर ले सकते हैं और इसका केयर बहुत ही ज़्यादा ईजी और आसान है। जैसे आप दूसरी फ़िश को करते हैं, जैसे कि इसके लिए टेम्परेचर सेट करना रहता है, खाना उनके लिए अलग रहता है, या फिर बहुत सारी चीज़ होती है, अलग अलग चीज़ होती है, और इसके लिए वाटर क्लीन भी ज़्यादा अच्छा रहना चाहिए। ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है इनके लिए। आज मैं आपको सब क्लियर करने वाला हूँ कि हम अपनी oscarfish को कैसे पालते हैं। और आपने मेरी वीडियोस में देखा ही होगा कि मैं इसे कैसे पालता हूँ, क्या-क्या खिलाता हूँ और क्या-क्या नहीं खिलाता हूँ। तो सबसे पहले फूड की बात करते हैं। फूड, फूड तो आप इसे हर चीज़ दे सकते हैं, हर चीज़, मतलब वेजिटेबल से लेके आप इसे मीट, किसी का भी मीट, आदमी का मीट तो नहीं दे सकते और देना भी नहीं चाहिए। और तो आप इसे चिकन का मीट या फिर गोट कुछ भी खिलाएं, सब खाने वाली है मछली। इतनी बेहतरीन फिश है, देख सकते हैं इसका साइज़, कलर। और ये एक टाइगर ऑस्कर है, उसका कलर आप लोग देख सकते हैं। मैं इसे कोई भी फूड नहीं खिलाता अभी तो, पहले मैं खिलाता था जब मैंने इसे नया नया लाया था, तो थोड़ा नरिशमेंट की ज़रूरत होती है शुरुआत में, एक दो महीने आप खिला सकते हैं। और मैं खिलाता था इन्हें हिकारी का फूड, हिकारी स्टेपल, जो कि साढ़े चार सौ रुपये का आसपास आता है, टू फिफ्टी ग्राम है शायद। मेरे पास रैपर बहुत सारे, मैं रैपर इकट्ठा करने में माहिर हूँ। रुकिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ। अरे भाई, अरे यार शायद मैंने फेंक दिया रैपर। मुझे ये है, यहाँ पे मैं रैपर इकट्ठा करता था पहले। ये फूड मैं इसे देता था, देख सकते हैं इसमें ऑस्कर भी बना हुआ है। और ये हिकारी का इतना अच्छा बेहतरीन फूड है, देख सकते हैं हिकारी स्टेपर स्टेपल। और मैं इसे पहले बचपन में था तो ये मिनी खाता था, लेकिन अब जो खाएगा ये मीडियम साइज़ या लार्ज एडल्ट साइज़ खाएगा। तो अभी तो मैं फ़िलहाल ये सब देता नहीं, क्योंकि मुझे पता चल चुका है कि इससे कुछ नहीं होता है। वो शुरुआत के दिनों में जब बेबी ग्रोथ होता है oscarfish का, जो भी बच्चा लाएंगे आप बेबी ऑस्कर, और उस टाइम बस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है खिलाना इन्हें, क्योंकि वो ग्रोथ का समय होता है ताकि इनका इम्यूनिटी अच्छा हो जाए और आपके पानी में सूट हो जाए एक बार तो उसके बाद ये से कुछ भी खिलाएँ आप, कुछ भी, मैं तो सब खिलाता हूँ। कल ही मैंने अंडा दिया, वैसे तो रोज़ ही देता हूँ तो देख सकते हैं इसलिए वो तैर रहा है उसका सब एग का, और वो उसे हमारी प्लेको फ़िश खाती देख सकते हैं उधर पे। ये आरटीसी है, पीछे वाली प्लेको है, बिल्कुल कंफ्यूज मत होएँ आप। तो और दूसरी बात करते हैं इसका पानी की क्वालिटी के ऊपर। अगर ये आपके पानी में सूट हो गई अच्छी तरीके से, जैसे कि आप बचपन से लाएँ और एक दो साल, एक साल आप रख लिए, उसके बाद ये मछली को कुछ नहीं होने वाला, ये तो मेरी गारंटी है। मैं अपने टैंक में सम बनवाया, देख सकते हैं वहाँ से पानी आ रहा है, बुलबुले आ रहे हैं, कितने सारे बुलबुले आ रहे हैं। तो हमारा क्वालिटी वाटर का तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, लेकिन अगर आपका क्वालिटी उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, अगर आपका सम्प नहीं है या फिर आप फ़िल्टर नहीं लगाएँ, तो आपको एक इंटरनल फ़िल्टर लगाना है, उसमें भी ये बहुत अच्छी तरीके से रह सकती है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से। देख सकते हैं मैंने इसको भी लाया था और ये भी कितनी ज़्यादा बड़ी हो चुकी है, मेरी पुरानी वीडियो में देख सकते हैं, ये बहुत छोटी साइज़, ये भी ग्रीन टेरर की साइज़ की थी, लेकिन अब इसे मेरे पास शायद शायद दो साल हो चुके हैं। तो देख सकते हैं इसका ग्रोथ, और ये तीन साल है, ये मैंने बचपन से लाया है। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा सुंदर, तो बहुत ज़्यादा ईजी है, लेकिन इसका एक एक है सिर्फ ड्रॉबैक बोल सकते हैं, या फिर अगर बिगनर चाहे तो वो कर सकता है या नहीं भी कर सकता है। इसके लिए टैंक साइज़ बहुत बड़ा होना चाहिए, बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये ग्रो इतनी जल्दी कर लेती है। ये देखिए, ये सिर्फ तीन साल का ग्रोथ है, आप सोच नहीं सकते कि तीन साल में इतनी बड़ी हो सकती है मछली। और पोलर पैरेट का साइज़ इतना ही होता है, ये भी मेरे साथ तीस साल, तीन साल से है, तीस साल से तो नहीं है, तीन साल से देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा बिग साइज़ हो चुका है। पाम साइज़ तो नहीं आया अभी, लेकिन पाँच छः साल में ये भी हो जाएगी इतनी बड़ी। तो इसके लिए tank size minimum three feet तो होना ही चाहिए, three feet, three feet, three feet by two feet या डेढ़ फीट विड्थ आप रख सकते हैं, और हाइट आपकी मर्जी है, हाइट अगर वन फीट से ऊपर हो तो ज़्यादा बेटर है। उसमें भी ये बहुत ज़्यादा आराम से रह सकती है। मैं सिर्फ एक ऑस्कर की बात कर रहा हूँ तीन फीट के लिए। अगर आपको दो ऑस्कर रखने हैं बड़े बड़े, अगर मेल फीमेल ब्रीड कराना है तो चार फीट का टैंक रख लीजिए और टू फीट विड्थ रख लीजिए और उसका और डेढ़ फीट हाइट, तो उससे मैं ये बहुत अच्छी तरीके से ग्रो कर ली और मेरा टैंक तो बहुत बड़ा था इसलिए बहुत जल्दी जल्दी ग्रो कर लिए। देख सकते हैं ग्रीन टेरेट को मैंने इतने दिन हो गया लिया है और ये रोज़ अंडे खाती है, लेकिन फिर भी इसका साइज़ नहीं बढ़ रहा है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ ऑस्कर बहुत ही ज़्यादा हार्डी फिश है, बहुत ज़्यादा। ये देखिए इसका कलर आप लोग देखेंगे तो पागल हो जाएंगे। मैंने इसको इतनी अच्छी तरीके से रखा है और अभी तक इसे कुछ भी नहीं हुआ है। और बीच में मैंने वीडियो डाली थी ये गोल गोल घूम रही थी, तो गोल गोल इसलिए घूम रही थी क्योंकि इसका ब्रीडिंग का टाइम आ चुका था, ये एग देने के लिए रेडी हो चुकी थी, इसलिए वो गोल गोल घूम रही थी। मैं तो डर गया था कि मेरी ऑस्कर को क्या हो गया, लेकिन ऐसा वो नॉर्मल है, बहुत ज़्यादा नॉर्मल है। और टैंक सेटअप कुछ इस तरीके से आप रख सकते हो तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा।
और इनके टैंक मेट्स हैं, आपको मेरे इसमें दिख ही जाएँगे। सेवरम रख सकते हैं, पैरोट रख सकते हैं। पैरोट मैंने चार रखी है, देख सकते हैं। एक यहाँ, एक वहाँ पे घूम रही है। ग्रीन टेरर भी रख सकते हैं। और इसके साथ जाइंट गुरामी ना रखिए, क्योंकि मैंने भी रखा था तो वो उसे मारने की कोशिश कर रही थी। ऑस्कर हमारी ये वाली, जो सबसे शांत ऑस्कर है, वो उसे मारने की कोशिश कर रही थी। तो जाइंट गुरामी के लिए तो मैं सजेस्ट नहीं करता हूँ। और सिकलेट वैरायटी की कोई भी फ़िश रख सकते हैं आप इसमें, बहुत ज़्यादा बेहतरीन तरीके से रखेंगे, रहेगी और मज़ा भी आएगा आपको देखने में। और इसको आप बहुत सारे फ़िश के साथ रखेंगे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि ये भी एक पारिवारिक फ़िश है हमारी तो इन्हें भी अच्छा लगता है कि हम काफ़ी लोग के साथ रहें और मज़ा आए उन्हें। तो इसीलिए इन्हें थोड़ा ज़्यादा लोग के साथ रखें, जैसे हमने रखा है। मेरे टैंक में कुछ दस दस फ़िश तो होनी चाहिए, दस या सात आठ फ़िश है। तो आप मुझे कमेंट करके बताएँ कितने गिन के। और कुछ टैंक सेटअप ऐसा रखिए, पानी की क्वालिटी आपकी मर्ज़ी है। वैसे तो अच्छी रखनी चाहिए हर फ़िश के लिए, लेकिन मैं आप, आपको एकदम वर्स्ट केस सिनेरियो बता रहा हूँ कि अगर आप ऐसे भी रखेंगे तो वो चल सकता है, लेकिन उसकी ग्रोथ ढंग से होगी नहीं, ये सब प्रॉब्लम आएंगी। रहने के लिए तो कोई भी मछली कैसे भी रह जाती है, लेकिन इन्हें ज़्यादा देख रेख की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप चाहे इन्हें एक दिन खाना या दो दिन खाना नहीं देंगे तो भी चल जाएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा एग्रेसिव फ़िश है, ये आप ध्यान में ज़रूर रखें। इन्हें सब फ़िश का नहीं रख सकते, जैसे गोल्ड फ़िश वगैरह ये सब फ़िश का बिल्कुल नहीं रख सकते। तो यही थी आज की वीडियो, मैं आपको अपने ऑस्कर के बारे में बताने वाला था और तीन साल का एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा बेहतरीन रहा है। और ये देखिए आरटीसी भी मैंने रख लिया है, फिर भी इसे कुछ नहीं किया, क्योंकि जैसे आप पालेंगे अपनी मछलियों को वो वैसे ही ग्रो करेगी और वो वैसे ही इन्वायरमेंट में रहेगी और वैसे ही वो एकदम काम रहेगी। अगर आप इसे ज़्यादा इधर उधर करेंगे तो वो एग्रेसिव भी हो जाएगी, जैसे कि वो वाली ऑस्कर बहुत ज़्यादा एग्रेसिव, बहुत ही ज़्यादा ये खतरनाक देखिए आते ही डर जाते हैं लोग। और ये देखिए बढ़िया हमारे फ़िश, तो बिगनर के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी फ़िश है, तो आप लोग रख सकते हैं। और कुछ भी होगा तो मेरी वीडियो देख सकते हैं, आपको सब पता चल जाएगा कि मैं क्या क्या फूड देता हूँ, कैसे देता हूँ, कैसे रखा हूँ इतने सालों तक। तो कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट करके बताएं, और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।